false information या मिस information दोस्तों, इसका मतलब सीधा सा है, यानी गलत जानकारी फैलाना। गलत जानकारी लोगों तक पहुंचेगी, लोग उस पर विश्वास करेंगे, जो वो बताना चाहता है वो वो मान लेंगे। कौन जो बताना चाहता है? वही जो गलत जानकारी फैलाकर अपने मकसद पूरा कर रहा है। कुछ भी उसका मकसद हो, लेकिन उसने गलत जानकारी फैलाई और उसी को मिस information कहा जाएगा। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि हमारा देश ना कई चीजों में आगे बढ़ चुका है? अब ये बात तो आपको हर रोज हमारे देश के तथाकथित मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स की तरफ से पता चलती रहती होगी कि कितनी चीजों में आगे बढ़ रहा है देश, लेकिन क्या बीते दिनों या फिर अभी हाल ही में आपको किसी भी रिपोर्ट का जिक्र किसी भी बड़े मीडिया चैनल पर मिला दोस्तों? वो रिपोर्ट जो ये बताती हो कि एक मामले में भारत ने ऊंचाइयां छू ली है, सबको पीछे छोड़ दिया है, britain को पीछे छोड़ दिया है, अमेरिका को पीछे छोड़ दिया है और भी कई देशों को पीछे छोड़ दिया है भारत ने। जी हाँ, आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, वो जो महारत हासिल की है ना भारत में, वो महारत है false information को फैलाने के लिए, यानी झूठी जानकारी फैलाने के लिए। पूरा मामला क्या है बाकायदा इस खबर में आपको दिखाऊंगी और बताऊंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं देशनीति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, हमारे प्रधानमंत्री narendra modi जी, उनके लिए और उनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी के लिए, उनके नेताओं के लिए हमारे देश के मीडिया पर आरोप लगता है कि दिन भर तारीफों के पुल बांधे जाते हैं। अब भले ही तारीफों के पुल बांधने के लिए झूठी जानकारी का सहारा ही क्यों ना लेना पड़े, लेकिन लिया जाएगा। तो उस मामले में तो चलिए हमारी मीडिया ने इस झूठी जानकारी में भारत को अव्वल बनाने में अपना अहम योगदान दिया ही, लेकिन वो लोग जो कि सोशल मीडिया के जरिए लगातार ऐसी जानकारी फैला रहे हैं दोस्तों, जिसका कोई औचित्य नहीं है, जिसके पीछे कोई तथ्य नहीं है, जिसकी कोई जानकारी नहीं है, असल में उसको मिस information कहा जाएगा। यानी एक ऐसी चीज आपको फैला-, दिखाई जा रही है जो या तो आधी अधूरी है या तो पूरी तरीके से झूठ है। यानी आप समझ लीजिए कि झूठ का प्रचार तंत्र भारत में पूरी दुनिया के कई देशों से ज्यादा मजबूत इस वक्त बन चुका है। अब ये किसकी देन हो सकती है भाई? जाहिर सी बात है उन्हीं को इसका श्रेय जाना चाहिए जिनको, अ, देश को विश्वगुरु बनाने का श्रेय दिया जा रहा है भाई, कि नहीं दिया जाना चाहिए? बताइए ना, हम तो मीडिया वालों से पूछते हैं भाई, आप पूरा दिन दिखाते हैं कि देश विश्वगुरु बन चुका है, अंतर्राष्ट्रीय पटल पर विश्व, विश्वगुरु ने झंडे गाड़ दिए हैं, तो फिर इस मामले में भी हमारे देश के प्रधानमंत्री जी और उनकी पार्टी का ही योगदान होगा ना, हमारी सरकार का ही योगदान होगा। मान लिया जाए क्या ये, या फिर नहीं माना जाए? जो कहेगी मीडिया वही मान लेंगे।
क्योंकि वैसे भी तो जो कहा जा रहा है, देश के आम जनता के दिमाग में जो डाला जा रहा है दोस्तों, वो साफ सीधे तौर पर मिस इन्फॉर्मेशन ही कहलाएगी। सबसे जरूरी बात ये कि जो काम किया जा रहा है, जिस मकसद से किया जा रहा है, वो मकसद पूरा भी हो रहा है दोस्तों। लोग विश्वास करने लगेंगे ये आखिर में अगर उनको बार-बार एक ही बात बताई जाएगी, अब भले ही वो, वो बात झूठ क्यों ना हो। कहते हैं ना कि वैसे तो झूठ को बार-बार बोलने से वो सच नहीं बन जाता, लेकिन कई मामलों में ऐसा होता है दोस्तों कि झूठ को बार-बार अगर आप सच बनाकर बताएं ना, तो कई बार जो लोग उसकी जांच परख करने में विश्वास नहीं रखते वो उस झूठ को भी सच मान लेते हैं। यही हमारे देश में लगातार हो रहा है। मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने के लिए एक शिकार भी चाहिए आपको, जो आपकी बातों पर विश्वास कर पाए। विश्वास किया जा रहा है तभी तो भारत अव्वल हो गया है मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने के लिए। दोस्तों आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मैं आपको एक मैप दिखा रही हूं। अब इस मैप को ना ध्यान से गौर से देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। ये जो मैप है, ये जो नक्शा है दोस्तों, इसमें कौन-कौन से देखिए देश है ये आप समझ रहे होंगे। इसमें ग्रेट britain है, इसमें बाकी के देश भी है, यूएस है यानी अमेरिका है, इसमें इसमें और भी कई देशों का नाम जो है वो शामिल किया गया है, इसमें भारत भी है। अब भारत जो है वो पहले नंबर पर है। भारत का पूरा का पूरा ये जो कलर है दोस्तों आप देख सकते हैं, पूरा का पूरा जो रैंक है भारत का वो सबसे पहले है। रेड कलर से पूरे भारत को क्रॉस किया हुआ है। यानी आप ये समझिए कि पहले दर्जे पर भारत को रख दिया गया है। और ये रिपोर्ट किसकी है, ये रिपोर्ट कहां से आई, इस रिपोर्ट में ऐसा खुलासा कैसे हुआ, क्या है ये रिपोर्ट दोस्तों? तो ये जो रिपोर्ट है, अगर इस रिपोर्ट की मैं बात करूं तो पहली बात तो ये ऐसे ही नहीं बना ली गई। 1490 एक्सपर्ट के ओपिनियंस के बाद उनकी अकेडमिया, उनकी बिजनेस, उनकी government, international community, civil society, इन सभी चीजों का ध्यान रखते हुए उसके बाद ये जो रिपोर्ट है ये जारी की गई। और ये जो रिपोर्ट है दोस्तों ये सितंबर चार अक्टूबर, सितंबर चार से अक्टूबर नौ, दो हज़ार तेईस तक की रिपोर्ट है। यानी सितंबर चार, चार सितंबर से 9 अक्टूबर तक भारत में सबसे ज्यादा false information फैलाई गई। और ये जो था दोस्तों समय, ये चुनाव का समय था, अगर आपको याद हो अच्छी तरीके से तो। पांच राज्यों में चुनाव थे, पांच राज्यों में चुनाव खत्म हुए। उन राज्यों में चुनाव तंत्र को किस तरह से झूठा प्रचार जो है, प्रचार तंत्र बना दिया गया, ये सबने देखा। और ये एक लौती जो रिपोर्ट है ना दोस्तों, ये इस बात का सबूत है, ये इस बात का सबूत है, जीता जागता सबूत है कि चुनाव के दौरान किस कदर झूठ और प्रपंच के जरिए वोट बटोरने की कोशिश की जाती है। और कई बार कई मामलों में जो ये कोशिश करता है वो सफल हो भी जाता है। अब आप ही देखिए कि पांच राज्यों में जहां जहां चुनाव हुए वहां पर भारतीय जनता पार्टी का कई राज्यों को हारना निश्चित था, बावजूद इसके bjp कई राज्य जीती दोस्तों। तो इसलिए सवाल उठा कि भाई जीती कैसे, इसके पीछे कहीं वही झूठा प्रचार तंत्र तो नहीं है जिसकी यहां पर बात हो रही है दोस्तों। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मैं आपको thewire की जो है खबर दिखा रही हूं। ये जो खबर है दोस्तों क्या कहती है सुनिए। लिखा है कि survey finds false information risk highest in India. सबसे ज्यादा false information रिस्क है आ, सर्वे के मुताबिक। किसका सर्वे है ये? ये सर्वे है World Economic Forum global risk report. ये 2024 की ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, और उसने ये बताया है कि सबसे ज्यादा अगर भारत किसी चीज को लेकर रिस्क में है तो वो झूठी जानकारी फैलाने को लेकर रिस्क में है, झूठी जानकारी false information फैलाने को लेकर रिस्क में है। और ये जो खबर है साफ तौर पर दोस्तों ये बताती है कि किस तरह से false information चुनाव के समय में खासकर फैलाए गए हैं और मिस information जो है वो फैलाए गए हैं। 2019 के इलेक्शन में आ, ये सब कुछ किया गया था। अगर आप कोविड नाइनटीन पेंडेमिक की बात करेंगे, जब कोविड नाइनटीन महामारी आई थी उस समय कितना हुआ ये सब कुछ आपने देखा होगा। तो कुल मिलाकर ये देखा जा सकता है दोस्तों कि शुरुआत से लेकर अब तक इतिहास भी दिखाया जा रहा है भारत में। 2014 से लेकर अब तक भारत की मोदी सरकार के अंतर्गत हमारे भारत में किस तरह की जो है अव्वल दर्जे की आप कह सकते हैं व्यवस्था चल रही है, ये इस पूरी खबर से नजर आ रहा है। तो ये झूठा प्रचार तंत्र कौन चला रहा है और इससे किसको फायदा हो रहा है दोस्तों? अब तक तो देखिए आप समझ ही गए होंगे, उम्मीद करती हूँ। तो उम्मीद पर आप लोग खरे उतरिएगा, बताइएगा कि आपकी राय क्या है इस पूरी खबर को लेकर। आपकी राय क्या है दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।